दोस्तों इस वीडियो में हम DD Freedish को लेकर ही बात करेंगे और बताएंगे कि DD Freedish में हमारे लिए दो नए चनल्स कभी भी लॉंच हो सकते हैं अगर उसके हमारे लिए इउक्षन को प्रिविया को अंजाम दे दिया जाता है अब यह कौन से चनल्स हमारे लिए लोंच हो सकते हैं कौन से स्लोट्स के लिए होंगे तो उसकी जो पूरी जानकारी है वापको इसी वीडियो में मिलने वाली है तो किर्प्रे करके इस वीडियो में बने लिए दोस्तों चनल पर पहली बार आये हैं तो चनल को सब्सक्राब कर दीजिए बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आपको मारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलते रहें तो बताना चाहता हूँ कुछ वक्त पहले ही आपको मैंने यहाप पर बताया है कि डीडी फिडिश की ओर से MPEG4 स्लोट के लिए भी 45 वी ई-उक्षन कभी भी प्रो राटर बेसिस पर की जा सकती है और अगर यह हमारे लिए ई-उक्षन हो जाती है तो सबसे बड़ा सवाल ही होगा कि हमारे लिए कितने चैनल्स लॉँच हो सकते हैं अभी की बात करें तो यहां पर केवल दोई स्लोट मुझे नजर आ रहे हैं जिसकी जगा पर हमारे लिए नई चनल्स लॉंच हो सकते हैं सबसे पर दो स्लोट है वो है आरेन टीवी नैशनल का कलर बार्जी पेश कर रहा है और दूसरा स्लोट है ABP GANGA का कोकि ABP GANGA पहले से ही हमारे लिए NPHDW में भी तक मवजूद है लेकिन कहीं न कहीं अगर आगे चल कर ABP GANGA अपने स्लोट को रिन्यू करवा लेता है तो वो तो वैसी बना रहेगा अगर रेन्यू नहीं करवाता है तो उसके जगा पर भी हमारे लिए कोई नया चनल जुड़ सकता है अब डेडी फ्रीडिश अभी तक ऑफिशल इसके डेट रिलीस क्यों नहीं कर रहा है तो परसाल भारती ही जानता है लेकिन करी नहीं करी जाता है कि मुझे लगता है तो उसका कारण यहीं है कि इनके पास MPEZ4 में अच्छे खासे स्लोट्स खारे नहीं बज़े हैं तो हो सकता है कि इसी वज़े से इंतजार कर रहा है कि कोई स्लोट हमारे रखा लिए हो तो यह औक्षन को प्रिवा को शुरू किया जाए तो फिलहाख जो है कि अवल दो ही हमारे लिए नए चैनल से यहाँ पर जुड सकते हैं के लिए पर के इस वीडियो को लाइक जोग कर दीजिए और दोस्तों दोस्तों शेर कर दीजिए ताकि उनको भी इसे तरीकी बड़ी-बड़ी कवरे सबसे पहले मिलती रहे नमस्कार